हुआ हुआ है काई वेलकम वैक तो माई यूटूब चानल टेकनिकल स्कील्स आज का हमारा जो टॉपिक रहगा हो किसी भी कंप्यूटर या लैप्टोप में स्क्रीन में जो एप्लिकेशन है उनका जो साइज है काफी बड़ा होता है और इसको किस तरीके से हम कस्टमाइज कर तो इसको साइड कर सकते है तो इसके बहुत बहुत एजी प्रेश्य होती है इसके लिए करना कुछ नहीं होता है बहुत सिंपल है आप अपने आ जाते हैं हमारे लैप्टोप और कंप्यूटर स्कीन पर आपने यहां पर राइट क्लिक करनी एंदन जो भी होए वीव पर आपने रिफ्रेश करनी आइटम टाइप पर व्यू में आकर आपको शॉर्ट वाय पर आना इसमें फिर आइटम टाइप पर क्लिक करते हैं ठीक है यह आटमेटिकल कस्टमाज हो जाते है यहां पर आपने रिफ्रेश कर देना ठीक है एंड सेगं तिंग और अब हम बात करे आपको शॉर्ट करके तो थे आपको टास्क बार पर राइट क्लिक करनी और प्रोपर्टी पर आनीए और यहां पर आपको एक आप्शन मिलेगा यूज स्वाल टासक पर बटन से और इस पर चेक खिलिक करनी और अप्लाय कर दिना है ना यह एज यहां पर किस तरीके से यह वो पूरे एक शाथ हो चुके है, okay, in second thing, फिर हम जाते हैं, resolution पर, तो अभी हम, जैसे कि हमारे पीड है, आप देख पा रहे हो कि, जो screen resolution काफिय हमें, biggest हो कर रहे है, so, हम इसके लिए आजाते हैं, easily आपको आ नाए, display setting पर, इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करनी है और एडवांस डिस्प्ले साइटिंग पर क्लिक करनी है एंदेन इसके बाद आपको आजाना यहां पर रिजॉलिशन पर जैसे कि यहां पर अभी 1280 इंटू 720 है तो मैं इसको यहां पर अपने हिसापसे से मैं कस्टमाइज करूंगा 1380 इंटू 800 और मैं इससे मैं इसली यहां पर अप्लाई कर देता हूं तो गाइस अब देखेगा सुमने सप्लाई कर चुका हूं इसके बाद आप देखेगा जो डिस्पे रिजॉलिशन हो किस तरीके से चेंज हो जाएगा नाव यह एजिकन सी देट यह जो रिजॉलिशन है काफी चेंज हो चुका है तो यह करना बहुत इजी है जानकार यह अच्छी लगी हो तो वीडि किजिए गन सब्सक्राइब किजिए थैंक यू फॉर वचिंग